जैमा भावानी राजपूतों के परमुक 36 राजवनसों में से एक विशिस्ट वन्स है परमार वन्स इन्हें ही पमार भी कहा जाता है आठवी सताब्दी से तेर्वी सताब्दी तक परमार राजपूतों का इस देश में विशाल सामराज्य था इन वीर राजपूतों के इतिहास का वर्णन करने से पूरों हम इनकी उत्पत्ति के विशे में जानते हैं परमारों की उत्पत्ति के विशे में विभिन इतिहासकारों के अनेक मत हैं परमार सत्रिय परंप्रा में अगनीवन शिमाने जाते हैं इसकी पुष्टी साहित्य एम सिलालेख भी करते हैं अगनीकुंड से परमारों की उत्पती को वाक्त प्यूंजी के दर्बार कवी पद्म गुप्त द्वारा नव संग साहक चरिते द्वारा इसपश्ट किया जाता है इसके अनुसार आबू परवत पर वशिष्ट रिशी रहते थे उनकी गाई नंदनी को विस्वा मित्र चल से हर ले गए इस पर वशिष्ट ने क्रोध में आकर अगनीकुंड में आहुती दी जिससे एक वीर पुरु से उत्पन हुआ जो सत्रों को पराजित कर गो माता को ले आए उसी वीर पुरु से वनसजे उसके नाम पर परमार अथवा पवार कहलाए इसी बात का वर्नन डुंगरपुर वबासवाडा राजस्थान में परमार चामुंड राज दौरा बनाएगे महादेव मंदिर में मिले शिलालेख भी करते हैं उन शिलालेखों के अनुसार भी गुरु असिस्ट की गाई को ले जाने पर दिव्य पुरुस ने ही परमार वनस की इस्तापना की तता यह सबी बाते पर्थिराज रासों में भी देखने को मिलती है वहीं भविश्य पुरान के कुछ सिलोक के माद्यम से यह भी पता चलता है कि समराट असों के समय में आबू परवत पर ब्रामनों ने यग्य कर चार शित्रिय वीर पुरुस उत्पन किये परमार चोहां चालु के तता प्रतिहार इन ही के नाम से यह वन सले भविश्य पुरान के अनुसार पर्थम आबू यग्य समराट असों के समय में 232 इसापूरु से 215 इसापूरु के मद्य हुआ और दूसरा यग्य छटी सताबदी में गुरू असिस्ट ने किया इसलिए विश्य पुरान के अनुसार पर्थम यग्य से ही परमारों की उत्पति मानी जाती है सबसे प्राचिन उलेख परमार सियक के हर सोर जो की एहमदाबाद के पास है में मिले विक्रम सम्वंत 2005 के दान पात्तर में पाया गया जिसके अनुसार परमारों की उत्पती राष्ट कूटों से मानी जाती है तता राष्ट कूटों की भाती ही परमारों को भी चंदरवन्शी माना गया तथा वाकपती मुंज के दरबारी कवी हलायुद द्वारा रचीते मर्त संजीवनी में भी परमारों को राष्ट कूटों का वनसज तथा चंदरवन्शी माना गया है पंजाब के परमार आज भी स्वयम को चंदरवन्शी ही मानते हैं वहीं स्रीमत भगवत गीता वायुपुराण एयों बंगाल के चंदरवन्शी राजावीजे से इनके सिलालिखों के अनुसार भी परमार को सौमवन्शी अथार्त चंदरवन्शी कहा गया है परन्तु परमार स्वयम को सौर्य वन्शी मानते हैं उद्यपुर एयों पटना के सिलालेखों में भी परमारों को वशिष्ट गोत्रिय सौर्य वन्शी चत्रिय माना गया है परान मारतीती परमार अर्थार्त शत्रों को मारने वाला ही परमार कहलाता है परमारो के मुखे राज्जे थे मालवा, बागड मेवाड, आबू राजस्तान, जालो राजस्तान, किराडू राज्य, ततनагीम राज्य थे दाता गुजरात, पिसागन अजमेर, देवास, तता धार राज्य मध्यप्रदेश, टेहरी गद्वाल ये पोडिगद्वाल राज् राजगडवय, नर्शिंगड मध्यपरदेश, छत्तरपूर राज़, बेडी राज़, अमरकोट राज़, सिंद पाकिस्तान, पारकर राज़, तता जगमेर राज़, यह सबी मुखे राज़ थे परमार रासपुतों के, गोत्र होता है वशिष्ट, परवर होता है वशिष्ट, अत्री, सांकरती, वेद होता है यजुरवेद, उपवेद होता है धनुरवेद, साका होती है माध्यनिंदिनिय, सूत्र होता है पारसकरगर है सूत्र, वरक्स होता है कदमका या पीपली, इस्ट देव है, सूरे देव तलवार है रणतरे, धाल है हरियन, निसान है केशरी, धोजा है पीला रंकी धोजा, गाई है कवली, नदी है शिप्रा, पकछी है मयूरा, परमुकद्दी है थार नगरिया उज्येन उत्तर भारत के पर्मारों की कुल देवी सचियाई माता तता उजेन के पर्मारों की कुल देवी काली देवी है इस वन्स में राजा भोज पर्मार विकरमादित्य जैसे समराठ तता भरतरी जैसे संतों ने भी जर्म लिया अब बात करते हैं परमार वन्स की मुख्य खाँपे एमठी कानों के बारे में परमारों की पहली साका है वराह परमार इन्हें नोकोटी मारवाड के संस्थापक धर्णी वराह जिक का वनसज माना जाता है अभी परमारों में यह खाँप नजर नहीं आती नवी सताब्दी में इनका भाटियों से संघर चला था लोदर्वा परमार यह परमारों की प्राचिन खाँप है भाण जी के वनसजों का सासन लोदर्वा पर होने के करण इन्हें लोदर्वा परमार कहा गया भाटियों ने इनके राज्य को समाप्त कर अपना अधिकार जमा लिया था बूटा परमार यह परमार की वरहत अता लोदरवा परमारों के समकालीन थे भाटी रासपूतों से इन्होंने भी संगर्श किया था लेकिन अंध में भाटी वीजे रहे चन्ना परमार यह परमारों की एक प्राचिन खाप थी मोरी यह भी परमारों की प्राचिन खाप थी राजा मोरी परमार के वनसज ही मोरी परमार कहलाए आज भी मोरी परमार चितोड तथा मालवा छेतर में रहते हैं सुम्रा राजा सुम्रा परमार के वन सजी सुम्रा परमार कहलाए नवी सताबदी में से तेरवी सताबदी तक सिंद के कई भागों पर इनका सासन था उम्रा सुम्रा ने ही नवी सदी में उमरकोट अत्वा अमरकोट बसाया अमरकोट पर 13 सदी में सोड़ा परमारा आसपुतों ने अधिकार कर लिया अलाओ दिन के समय सुम्रा परमार मुसल्मान बन गे थे उमट परमार इस खाप की उत्पती के अनेक मत है लेकिन अधिकार्च इतिहास कारों के अनुसार अमरकोट के संस्तापक उम्रा सुम्रा के वनसजी उमट परमार कहला गौलियर के पास नर्शिंगडवे राजगड़े उमट परमारों के राज़े थे यहां यह परमार आज भी बशे हुए हैं बीहल परमार यह भी परमारों की प्राचिन खाफ है जिनकी उत्पती का इस्पष्ट पता नहीं चलता अबू के पास इनका राज्य था डोडिया परमार राजा उद्यादिते के पुत्र पिल धोल के वनसज माने जाते हैं इनकी उत्पती विक्रम सम्वंते 900 से पूरु ही हो चुकी थी परमारों की प्राचिन खाफ होने के कारण इनने 36 राजपुत्कुलों में भी जोड़ा गया गुजरात में बढ़ोदा के पास डोड़ा नमकिस्तान से निकास के कारण यह परमार डोड़ अथवा डोड़िया कहलाए उत्तर परदेश मद्या परदेश तता गुजरात में यह परमार सरवादिक निवास करते हैं इस परमार साखा में अनेक वीर पुरुसों ने भी जनम लिया सोड़ा परमार किराडो के सासक राजा धरनी वराह के वनसज सोड़ा तता सांखला दो भाई थे सोड़ा जी के वनसज सोड़ा परमार तता सांखला जी के वनसज सांखला परमार कहलाए राजा धनीवरा साचीश अताबदी में नो कोट के राजा थे सोडा परमारू की मुख्ये खापे हैं भान सोडा हमर कोट के सासके दूरजन सल के बड़े पुतर खेमरा सिंगासन पर बैठे इन ही के छोटे पुतर भान जी के वनसज भान सोडा कहला है केलन सोडा, भान जी के भाई केलन जी के वनसज केलन सोडा कहलाए यह आज घाट छेतर पाकिस्तान में रहते हैं नागड सोडा, केलन जी के भाई नागड जी के वनसज हैं यह संगरामशी सोडा, यह नाहड जी के भाई संगरामशींग जी के वनसज है अमरकोट के आसपास गाड़ छेतर में बसे है बेर्शी सोडा अमरकोट के सासक हमीर जी के पुतर बेर्शी जी के वनसज बेर्शी सोडा कहलाए इनकी तीन मुखे खापे हैं नबा सोडा, देवा सोडा, रायब सोडा बरजांग सोडा बेरसी जी के भाई बरजांग जी के वनसज हैं ये उदा सोडा बरजांगन जी के भाई उदा जी के वनसज हैं ये यह आज बराई पाकिस्तान में ही बसते हैं महरान सोडा उदा जी के पुटर कुपा, कुपा जी के पुटर बेहसल तता बेहसल जी के पुटर महीरावन हुए इन्ही महीरावन जी के वनसज महीरावन सोडा कहलाए सादूल सोडा महीरावन सीख जी के पुटर खेट सी के पुटर सादूल जी के वनसज सादूल सोडा कहलाए यह भी पराई पाकिस्तान में ही बसते हैं लोट सोडा अमरकोट के सासक तेज सीग जी के वनसज हैं करनिया सोडा तेज सीग जी के परपोतर करनी सिंग जी के वनसज है बिजेरान सोडा अमरकोट के सासक हमीर जी के पोतर बीजा जी के वनसज हैं नर्सिंग सोडा हमीर जी के वनसज नर्सिंग जी के वनसज हैं पाकिस्तान के चाचरों वे फागलियों इनके ठीकाने थे नरपाल सोड़ा अमरकोट के राजा राणा तेशी के पुत्तर नरपाल जी के वनसज है गंगदास सोड़ा राणा गंगा जी के वनसज गंगदास सोड़ा कहलाए अमरकोट के आसपास इनके ठीकाने थे भोजराज सोडा गंगाजी के परपोतर भोजराजी के वनसज है ये सोडा छोल खूरा तता ठीगारी इनके ठीकाने थे जोधा सोडा गंगा जी के पुत्र मान सिंग जी के तथा मान सिंग जी के पुत्र जोधा जी के वनसज जोधा सोडा कहलाए आसराव सोडा हमरकोट के सासक दुरजन साल के छोटे बाई आसराव जी ने पारकर छेतर पर अधिकार किया इसी आसराव जी के वनसज आसराव सोडा कहलाए यह सोडा परमार बिहार के नागपुर छेतर में रहते हैं सांखला परमार किराडो के सासक धनी वराह जी के वनसज बाहर जी के पुतर सांखल जी के वनसज सांखला परमार कहलाए भायल परमार उद्यादित्य परमार के पुत्र वीरसल जी के पुत्र भाबा परमार के लाए यह परमारों की प्राचिन खांप है आकरमनकारी हुन जाती से यह भी नहें सावंत परमार, रिन धवल जी के पुतर हमीर जी के पुतर सावंत जी के वनसज सावंत परमार कहलाए बारड परमार, यह परमारों की प्राचिन खाप है, इस खाप की उत्पती भी उद्यादित्य के वनसजों से ही मानी जाती है सुजान परमार हमीर जी के पुत्तर सुजान जी के वनसज है ये कुंतल परमार हमीर जी के पुत्तर कुंतल जी के वनसज है हुरड परमार रिन दहुल जी के पुत्तर महीदेव जी के पुत्तर कर्मन जी के पुत्तर हुरड जी के वनसज है खुड परमार कहलाए सलाडत परमार महीदेव जी के पुतर साला जी के वनसज है रबडिया परमार महीदेव जी के पुतर रबड जी के वनसज है धलवार महीदेव जी के पुतर रबड जी के वेबी वनसज है धंद परमार महीदेव जी के पुतर धंद जी के वनसज है सिंगन परमार, महीदेव जी के पुतर अमरेश जी के वनसज है कुरड परमार, अमरेश जी के पुतर कुरड जी के वनसज है उलधा परमार, अमरेश जी के पुतर उलध जी के वनसज है बलिला परमार, अमरेश जी के पुतर बलिल जी के वनसज है गुंगा पर्मार जगदेव जी के पुत्र गुंगा जी के वनसज गुंगा पर्मार कहलाए धा के बाडमेर इनका ठीकाना था काबा पर्मार जगदेव जी के पुत्र काबा जी के वनसज काबा पर्मार कहलाए गहलड़ परमार जगदेव जी के पुत्तर गहला जी के वनसज हैं सिंघल परमार सिंघल जी परमार के वनसज हैं ये गुजरात में बार्डू बेलो इनका मुख्य ठिकाना था नांगल परमार यह भी परमारों की एक मुख्य खाप थी तिरिया पर्मार यह पर्मार जेसल मेरे में कुछ हिसों में बसे हैं जोखा पर्मार रिन धवल जी के पुतर पातल जी के पुतर जोखा जी के वनसज जोखा पर्मार कहलाए नल परमार, रिंडवल जी के पुतर पातल जी के पुतर नल जी के वनसज जी नल परमार कहलाए मदन परमार, पातल जी के पुतर मदन जी के वनसज है पोसवा परमार, पातल जी के वनसज पोसवा जी के वनसज है खहर परमार, पातल जी के पुतर खहर जी के वनसज है उदादित्य के पुतर मही धवल जी के पुतर सुकल जी के वनसज सुकला परमार कहलाए महपावत परमार राजबोच के वनसज महीपाल जी के वनसज महपावत परमार कहलाए अजमेर के पास पी सांगन इनका रज्य था डे कहा परमार यह परमार बिहार के सहबात अतापटना में बसे हुए है इसके अलावा परमारों की यह और भी अनेक हापे है